Realme 9i India में लॉन्च हो चुकी है और यार फ्लिपकार्ट में वो ट्वेंटी सेकेंड को सेल में आने वाली है, तो आप जाके 12 पीएम से ले सकते हैं उसे। लेकिन यार उससे पहले मैं आपको इस फ़ोन के बारे में असली सच बताना चाहता हूं और इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आखिर आपको किन टेस्ट के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए ताकि आप इस फ़ोन का असली सच निकाल पाएँ। क्योंकि यार आजकल यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे रिव्यूअर्स हैं जो या तो कंपनी से पैसा खा के रिव्यू दे देते हैं उनके फॉर्म में, या फिर बायस्ड रिव्यू दे देते हैं। और यार इस फ़ोन में 5G नहीं है, ऑब्वियसली 14,000 या फिर 15,000 रुपीज़ के फ़ोन में 5G सूट भी नहीं करता है और चाहिए भी किसे भाई, मेरे को तो 4G ही सही लगता है और 4G उतने अच्छे से अभी तक इंडिया में इम्प्लीमेंट कहाँ ही हो पाया है जो 5G आएगा। और यार 5G ये मिड रेंज फ़ोन में ऐसा होता है जैसे आपके टेंथ का मार्क्स पड़े रहते हैं, किसी काम के नहीं होते। लेकिन यार फ़ोन में 5G हो ना हो, 4G से तो काम चल ही रहा है अपना। लेकिन आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो लाइक और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलो वीडियो को अब शुरू करते हैं। यार इसका सबसे खास बात यह है कि ये 5 एम्पियर यानी कि 5000 मिली एम्प के बैटरी के साथ आता है, प्लस 33 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है। और यार ये तो आपको मिल जाता है 14,000 रुपीज़ में, लेकिन आपको यहाँ चेक करना है कि आखिर ये कितना ज़्यादा इफिशियंट है। तो यार जो भी रिव्यूअर्स असली फ़ोन को बाय करके रिव्यू करते हैं उनके वीडियो में आपको एक चीज़ देखना है कि आखिर ये बैटरी चार्ज होते वक्त कितना गर्म होता है, क्योंकि यार जब बैटरी चार्ज होते वक्त गर्म होता है तो आपके फ़ोन के ऊपर थोड़ा बैड इफेक्ट भी पड़ सकता है सर्किटरी के ऊपर। इसलिए आपको ये देखना है कि आखिर ये बैटरी चार्ज होते वक्त कितना गर्म होता है, और अगर ज़्यादा गर्म होता है तो आपको नहीं लेना है, फिर चाहे आपका यूज़ कुछ भी हो। आपको शायद इसका कैमरा बेस्ट लग सकता है, आपको शायद इसका गेमिंग परफॉर्मेंस बेस्ट लगता है, लेकिन यार बैटरी के चार्जिंग के टाइम या फिर नॉर्मली अगर फ़ोन हीट करती है तो आपको नहीं लेना है फ़ोन। और यार यहाँ वाईफाई 6 मिलता है आपको, तो लैगिंग का सीन तो अब ख़त्म ही है समझो। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि आप थोड़ा चेक कर लो फिर से, ताकि आपको वाईफाई 6 अच्छे से इंप्लीमेंटेड मिले या फिर वो भी 4G के जैसा आधा अधूरा इंप्लीमेंटेड मिल जाए। और यार वाईफाई 6 का परफॉर्मेंस चेक करने के लिए आपको गेम प्ले नहीं चेक करना है, आपको चेक करना है गेम प्ले में आपको कितना पिंग मिल रहा है। जिस गेम में आपको पिंग दिखाता है, जैसे BGMI हो गया, COD हो गया, उसमें आपको पिंग देखना है कि भाई आखिर आपका लेटेंसी कितना आ रहा है। फिर यार यहाँ आपको मिलता है सीमॉस सेंसर का कैमरा, और कैमरा का परफॉर्मेंस चेक कैसे करते हैं वो तो आप जानते ही हैं। सिंपली लो लाइट परफॉर्मेंस देखना है, क्योंकि यार सीमॉस सेंसर है इसीलिए शायद लो लाइट परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं मिल सकता, क्योंकि मेरे हिसाब से BSI यानी कि बैक साइड इल्यूमिनेशन वाला सेंसर ज़्यादा अच्छा काम करता है लो लाइट परफॉर्मेंस में। और यार क्योंकि यहाँ सीमॉस दिया गया है ना कि BSI, इसीलिए आपको चेक करना है कि आपके हिसाब से ये कैमरा लो लाइट सिचुएशन को अडॉप्ट कर पाता है या फिर नहीं। अगर नहीं कर पाता है तो मत लो, कर पाता है तो ले लो। फिर यार इसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 686 नैनोमीटर का प्रोसेसर। यार 6 नैनोमीटर का जो टेक्नोलॉजी है ना वो 7 नैनोमीटर या फिर 8 नैनोमीटर के पुराने टेक्नोलॉजी से, जो कि एक डेढ़ साल पुराने टेक्नोलॉजी थे, उनसे कम बैटरी खाती है, उनसे कम हीट प्रोड्यूस करती है। इसलिए आपको ये चेक करना है कि जो गेम प्ले के वक्त हीटिंग हो रही है वो आखिर कितने हद तक हो रही है। तो फिर यार इस प्रोसेसर का क्लॉक रेट 17 गीगाहर्ट्ज़ से ऊपर का है, इसलिए आपको परफॉर्मेंस में तो ऐसा कोई लैग दिखने वाला है नहीं।
थियोरेटिकली, लेकिन आपको देखना है कि आपको लैग मिल रही है या नहीं, स्क्रीन का स्टेटस मिल रहे हैं या नहीं, थोड़ा लैगी मोशन मिल रहे हैं या नहीं, और फिर एग्जैक्टली आपको ये चेक करना है कि आखिर गेम कितने टाइम में लोड हो पा रहा है, आई मीन गेम कितने टाइम में स्टार्ट होके प्ले होने तक जा पा रहा है, और फिर आपको ये भी चेक करना है कि बूट कितने टाइम में हो रहा है। अगर ये सारी चीज़ों में ये फ़ोन आपको सही लगती है तो ये फ़ोन परफेक्ट है भाई। और यार ये स्नैपड्रैगन 680 processor में जो ग्राफिक चिपसेट लगा है वो है एड्रीनो 610, और एड्रीनो 610 का क्लॉक रेट है 1.1 गीगाहर्ट्ज। भाई गेमिंग के लिए तो सही ही लग रहा है मेरे को, उतना ज़्यादा हाई एंड नहीं है, उतना ज़्यादा लो भी नहीं है, ताकि आपको गेम में लैग ही देखने के लिए मिले। मेरा तो जो फ़ोन्स हैं या फिर टैबलेट्स हैं उससे पुराना ही है और वो भी काफ़ी औसम चलते हैं गेम्स में, तो इसमें ऐसा कुछ लैग देखने के लिए मिलने वाला है नहीं। फिर भी आप ग्राफिक्स देखना चाहते हैं तो थोड़ा गेम प्ले का ग्राफिक्स देख सकते हैं अगर आप गेम्स के लिए ये फ़ोन को ले रहे हैं तो। और यार सबसे अच्छी बात और ऑसम चीज़ मेरे जैसे कंटेंट क्रिएटर्स के लिए वो ये है कि यार इसमें ट्रिपल ISP का सपोर्ट है। अब आप पूछोगे यार ट्रिपल ISP का सपोर्ट है तो तेरे जैसे कंटेंट क्रिएटर के लिए क्या सही है? तो यार ट्रिपल ISP से होता यही है कि इसमें मल्टीपल कैमरा सेटअप्स काफ़ी अच्छे से काम करते हैं। मतलब मल्टीपल कैमरा सेटअप्स कहाँ यूज़ होते हैं? बोके मोड में यूज़ होते हैं, जो कि DSLR लाइक फोटोज देते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम में वही वानाबी मॉडल या फिर इन्फ्लुएंसर हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसलिए यार आपको इसका भी परफॉर्मेंस चेक करना है ट्रिपल ISP का, और उसके लिए आपको क्या देखना है, सिंपल सी बात है यार, बोके मोड देखना है आपको। फिर यार मैं आपको याद दिला के बोल देता हूँ कि आपको 50 मेगापिक्सल का कैमरा का क्वालिटी चेक करना है, उसका ब्राइटनेस कैसा आ रहा है, उसका लो लाइट परफॉर्मेंस कैसा आ रहा है, क्योंकि यार आप तो जानते हैं कि 50 मेगापिक्सल ऐसा कोई होता नहीं है, सबको ऐसे बिनिंग करके 50 मेगापिक्सल का बनाया जाता है। इसीलिए मैं कहता हूं कि आप एक बार चेक कर लो, क्योंकि यार ये सारी जो चीजें हैं ना, ये ट्रिपल ISP का खेल होता है। जो भी इमेज प्रोसेसिंग का टास्क होता है वो ट्रिपल ISP जितना पावरफुल होता है उतना औसम होता है। हाँ, एल्गोरिदम के ऊपर तो सब डिपेंडेंट है, लेकिन उतना तेज होता है। अब यार ये वीडियो में आपको पता चल ही गया कि आपको किन किन टेस्ट के ऊपर फोकस करना चाहिए। अब यार मैं ये सारे वीडियोस ऐसे क्यों बनाता हूँ अगर आप पूछेंगे तो मैं आपको बोलूंगा यार बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो या तो दिखाना नहीं चाहते, बायस्ड रिव्यू दे देते हैं, पेड रिव्यूज दे देते हैं, या फिर आपको एक्चुअल सच का पता नहीं चल पाता, क्योंकि यार एक रिव्यूअर को दिखाने के लिए बहुत सारे चीज़ें होते हैं और वो बेसिकली यूट्यूब में आजकल रिव्यूअर्स बहुत पैसा कमाने के लिए चक्कर में आ रहे हैं। ऑफ कोर्स पैसा सबको चाहिए होता है, लेकिन यार उसमें जो फ़ोन खरीदने वाले लोग होते हैं उनका उतना ज़्यादा हेल्प नहीं हो पाता है। मेरे जैसे लोग जो मेनली टेक एंथुसियास्ट हैं उनके लिए वो वीडियो बनाते हैं, ना कि आपके फ़ोन खरीदने वालों के लिए। और अगर आप टेक एंथुसियास्ट हैं तो यार इस चैनल में बहुत सारे ऐसे कंटेंट आने वाले हैं, सब्सक्राइब कर लो। फ़ोन खरीदने वाले हैं तो ऐसे एनालिसिस आते रहेंगे, सब्सक्राइब कर लो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय, नमस्ते।